नमस्कार दोस्तों काफी देर से कोशिश कर रहा हूँ आपको लिए एक डाइगराम बनाने की एक बात समझाने की कोशिश करूँआ आज की वीडियो में देखे अगर मान लिजे हमने अपनी फोन की डिस्पले चेंज करा ली तो चेंज कराने के बाद दुकान वाला ऐसे इस खाली हिस्सा है यह उठा रहेगा अब जब हम यह प्रोसेस होने के बाद उसमें टेंपड गिलास अगर लगा देते हैं रबट अटाने के फोरन बाद तो फिर आपका टच जिस जगह पर रबट लगी हो इतना इसी जगह से चटकेगा अपने आप चटक जाएगा बाई सीधा हो जाता अपने अपने लेवल में आजाएगा सीधे लेवल में ठीक है और नितो अगर आप फोरन लगवा देते हो तो कई बार ऐसा देखा गया है कि जैसी टेंपड गिलास लगाते हैं तो वह टच वहां से चटक जाएगा जहां से रबट लगी है और आपको एक बा उसमें प्रोब्लम आजाती है इस जगह रबट लगी रहेगे न उस जगह से टच दब जाएगा और फिर कस्टुमर किसी दुकान पर जागे टेंपड गिलास लगवा देगा न उसमें तो लगाते लगाते ही चटक जाएगा फिर बाद में वो टेंपड वाले के सर हो जाए ने तो टेंपड लगाते ही चटकेगा क्योंकि उस वक्त वह जोर से चिपका हुआ होता यहां इसके नीचे हमने पेश्ट लगाया था उल्डर को लगाने से पहले हमने पेश्ट लगाया था तो उस जगह से चिपक जाते हैं यह जो रबट जहां लगी हो इस जगह से टाइ तो वो जब सीधा लगेगा न तो इस दभी हुई जगह पर जो रवड लगी थी इस जगह को चिपकाने के कोशिच करेगा टेमपड और फिर वो टेमपड इसको लेट उटेगा और उसके बाद है न फिर वो टेमपड तोड़ देगा आपकी डिस्प्ले को ठीक है तो इसलिए टेमपड अगर आप कस्टुमर को लगाए अगर आपने डिस्प्ले चेंज करिये तो उसको बोलिए कि प्लास्टिक की ट्रिंक लगाए या फिर खुद लगा कर दो प्लास्टिक की ट्रिंक आती है बीस रुपे तक की मिल जाती है मार्केट में मगर उसे लगाने के सो ले लेते हैं दुकान वाले कोई नहीं मगर आप उसको प्लास्टिक का टैंपर लगाए देना जब भी डिस्पले चेंज करा कर दो ऐसे में कस्टुमर भी आपका बना रहेगा और कभी उसके भी पैसे खराब नहीं होंगे और आपके भी पैसे खराब नहीं होंगे ठीक हो चैनल को सब्सक्राइब करना हो और लाइक कर देना मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए जै हिन जै भारत